नमस्कार आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल मैसेजिकेशन पर आज जो क्लास हम कराने वाले हैं प्रयोग साला परिचाला, होस्टल वाडन, एडियो, सिजी पीसी के लिए काफे महत्ता पूर्ण है यहाँ पर मेसेज ना करें ठीक है तो आज हम जो क्लासेज करेंगे काफे महत्ता पूर्ण है जो आपके 36 जलवाई, 36 जलवाई, 36 जलवाई, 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 रायगर जिला, कौन सा हो जाएगा रायगर, जो गमूर्दा अभ्यारण है, छतिस गड़ किस जिले में सित है, रायगर जिले में, छतिस गड़ में वन जी अभ्यारण कितने हैं, तो आप सभी को मालूम होगा कि देखें, यहाँ पर छतिस गड़ में वन जी अभ्यारण के ब आपका इंद्रावती राष्टी उद्यान, उसके बाद दूसरा है आपका, जल्दी से कमेंट करके बताएं कौन से है, गुरु घांसी दास राष्टी उद्यान, और तीसरा है आपका, हाँ बताएं कांकेर घाटी राष्टी उद्यान, जी बिल्कुछ सही है, है ना, तो गु मुर्भीकले सब्से बडरा भैरंड है जो के 1978 में इसकी स्थापना हुई थी इसके बाद हैगर पूछा जाए 1 कि सब्से प्राचिन नदी सब्से प्राचिन अभैरहन कौन सा है आप बताएंगे शीता नदी झो थी मैं प्राचिन, अकर सब्सेदी अगर उचा जाएग थे तो में हैं तो आप अब सभी को मालूम है जो सीतन अदी अब्यारण है आपका धमतरी जिले में स्थित है है और यह सबसे प्राचुन नदी है कौन सी नदी सबसे प्राच्चन नदी अगर एक जामे पूछ ले जाना तो सितन अधी जो है वन्य जी अभ्यारन आपका महासमुन नहीं धमतरी जिला होगा तुमोर पिला अभ्यारन किस जिले में इस्थित है तुमोर पिला अभ्यारन किस जिले में इस्थित है इसकी स्थापना 1978 में की गई थी तुमोर पिला अभ्यारन किस जिले में है तो आप ब अभ्यरन किस जिले में सित्थ है पीज़ापूर कुट्रू अभ्यरन यानि कुट्रू गेम सुन्चुर एक मात्र राष्ट्र उद्यान है जो अभ्यरन में है तो बीज़ापूर में याद रखना जो कुट्रू अभ्यरन है किस जिले में सित्थ है बीज़ापूर अचानक मार आप सभी को मालूम होना चीए यहां पर अचानक मार है ना जो अचानक मार वन्य जी अभिरन है मन्यारी नदी बहती है है ना और यहां पर जो अभिरन है अचानक मार में कौन सी जानवर पाय जाता है कौन से वन्य जीव पाय जाता है वन्य जीव आप लोग कमेंट करके अब यहाँ पर देखे गर कि इंद्रवाइवाती राष्ट्य उद्ञान किस नधी सो कर बुझरती है, तो इंद्रवाती नधी आपका इंद्रावती नधी से ही उप्वुझरेगी, है ना? और ये दसवा और लाश्ट प्रसन आपके सामने कि यहाँ पर दिखिए 36 जिले में कांकेर घाटी राश्टी उद्याने कौन सा जिला में है बस्तर, सरगुजा, बलायामपूर या बिलासपूर तक कांके घाटी राश्टी उद्यान जो है आपका कौन से जिला में इस्थीत है तो आपका जाएगा बस्तर जिला में इस्थीत है कोन से जिले में इस्तित है बसतर जिले में इस्तित है और कांकेर घाती राष्टियू उद्यान जो है सबसे बड़ा राष्टियू उद्यान है उन्वारिक, कंोरे करके बताएगा 36 गड़ के जलप्रपाद तो 36 गड़ के जलप्रपाद से देखेंगे 13 गड़ जलप्रपाद किस नदी परिस्थित है मुनगा वाहर नदी और मुनगा वाहर नदी किस की सहयक नदी है कांगेर नदी की ठीक है कांगेर नदी की सहयक नदी यहाँ पर मेसेज नगर में बारबर बता रहूं मुनगा वहाँ नदी आपका तीरतगर जलप्रपात से संबंधित है जो आपका तीरतगर जलप्रपात है जो कि आपको बस्तर जीले में इस्थीत है ठीक है अगर पुछा जाए कि चित्र कुट जल प्रपात कौन से नदी पर इसी था आप लोग बताएगा ठीक है कौन से जीले में इसी था यहां से आपके एक्जाम में बार बर पुछा जाता है चित्रकूट जलप्रपात और तीरतगर जलप्रपात तीरतगर जलप्रपात ठीक है चित्रकूट जलप्रपात जो कि सबसे सरवाधिक चौणा जलप्रपात है ये 300 किलिमिटर है है ना चौणाई और इसे भारत का नियागर भी कहा जाता है और तीरदगर जलप्रपात को इसकी उचाई 300 है यानि कि सबसे अगर पुछा जाएगे तीरदगर जलपात यानि कि 36 गर की सबसे लंबी है ना तो किस नदी पर है कौन सी लंबी नदी है तीरदगर जलप्रपात जो कि सबसे उचाई पर है अगर चाउडाई पुछे जाए गए तो चित्रकुट जलप्रपाथ ठीक है यहाँ तक याद हुआ मुनगा बाहर नदी आपका कांकेर घाटी मतलब कांगेर की सहायक नदी न मुनगा बाहर नदी ठीक है रक्सगंड़ा फ्रपात की신 नदी पर है तो रेंडे नदी यादे रक्सगंड़ा मतलब रेंड ऐसा धर निया खारून आपका रायपूर में हज़गा आपको पुछन जीले में कॉरबा हो कॉरबा पृथम पूर और और कौन से जीले में है कमेंट करके पताए जिसको मालूम है कौरबा प्रिथामपूर और कौन से जीले में हजदेव नदी जो एक्जाम यहां से प्रसना बनते हैं हजदेव से ज़्यादे एक्जाम में कोशन पूशे जाते हैं और इंद्रवती से ठीक है खारुन जो आपका रायपूर में और रेंड जो आपका रक्सगंडा जल प्रपात ठीक है चलिए चतिजगड़ के चतिजगड़ में कौन सी नदी दो भागों में बांटती है तो आपको हमेशा जाद रहना चतिजगड़ के ऐसा कौन सी नदी है जो दो भागों में बांटती किलो मिटर है अगर महानादी की पूछा जाया न तो पुर्य में आपका 855 हैं जब कि अगर 36 गड़े में पूछा जायता है दो जाएगा दंड करणे का पठार कहा है इन आपका बस्तरजीलिक के आस-पास है ना तो चीतरकूट जल-प्रपाद सबसे चाओन्ड़ा प्रपात भी भारत की नियागर्ण सबसे नीच़ वाल भाग को भाग को से पठार मेinkा पूछे जाए अमरेढा जारा जल प्रपपात कौन से नदी पर है? तो हसदेव नदी नदी ये कौन से जीला में है? कोरभा और पृतम पूर जीला पृतम पॉर जीला है ना? वीडियो आपको पसंद्दा रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और सस्क्राइब करना चाहते हो तो कर सकते हो ठीक है आप केंदई जल प्रपात ये भी आपको एक्जामे कई बार पूछा गया है केंदई जल प्रपात ये केंदई कहा है कोरवा में कोरवा के कड़ोरा में कट घोरा याद रखना कैसे याद रखना केंदई का कोर्बा और केंदई का कडगोरा बस इतना अगर कोर्बा नहीं दिया है तो कडगोरा याद रखना कहीं पर देखे धमतरी बारू कडगोरा या कांके है ना तो केंदई जलपरपात कौन से जीले में है कोर्बा जीले के कडगोरा गाओं में कोर्बा जीले के कडगो कुशन जल प्रपात बतर में हैं तो यहां पर देखें यह वारबर मेंसेज कर रहा है इसको ब्लॉव कर देता है ना समझ पार हो ना मैं जब classes ले रहा हूं हाँ पर remind नहीं करना है बिलकुल पढ़ना है reason करना है ठीक है और वीडियो को दो से तीन बार देखने ताकि आपको अच्छे से यार हो जाएगा ठीक है तो हुग भूग प्रसन आपको देखने को मिल सकता है ऐसा आपके exam में है न तो कौन से जल प्रपात बस्तर में नहीं है तो राम जहर में क्योंकि सात धारा जल प्रपात तीरदगर जल प्रपात चित्रकुट जल प्रपात इस सभी का बस्तर जिले में है लेकिन एक और याद रखना कि जो सात देव धारा जल प्रपात सात देव धारा जल प्रपात आ आतधारा जलप्रपात बीजापूर, तीरतगर जलप्रपात बस्तर में, चित्रकुर जलप्रपात बस्तर में, ठीक है, तो यहाद रखना बीजापूर भी आपके आसपास बस्तर के ही आसपास है, तो कौन से जलप्रपात बस्तर में नहीं है, पूछा गया तो राम जरना जो जबकि आपको जस्पूर जीले में कहा हैं जस्पूर में याद रखना खुरसल गाटी चित्रधारा मेंदनी घुमर यह सब मेंदने जितने भी घुमर हैं ना तामरा घुमर जलप्रपात मयूरा जलप्रपात बस्तर संभाग में ही हैं ठीक है जबकि आप इसको अच्छे से लिजेगा रानी दह जलप्रपात आपको जस्पूर जीले में हैं जस्पूर ठीक है और रानी दरहा जलप्रपात कहा है रानी दरहा जलप्रपात या गुपतेश्वर जलप्रपात गुपतेश्वर जलप्रपात आपको कहा हैं सुकमा में इसको अच्छे से याद रखना र रानी दहरा जलप्रपात का कवर्धा जिले में है ठीक है कवर्धा जिले में सूरत गड़ जलप्रपात आपका डंकनी में यहां पर देखें बार बार प्रपात कर रहा हूं नोट्स आप यहां पर देखें चित्रकूट जलप्रपात किस प्रदेश में बार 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 बताओ चीत्रकूट जल्पावानी कि बस्तर कौन से पठार में, तो दनकारण्य के पठार में, ना तो चलिए देखते हैं अनसर क्या आएगा, दनकारण्य का पठार ये वाला, ठीक है, ये बार बार, चलिए फिर छती जड़की जलवाईू से कोसन करते हैं, तो आपको एक्जामें था तो यह आजाएगा चेरा पुंजी यानि अभूजमार की पाड़ी आंसर्डी हो जाएगा ठीक है मैं पाट सर्गुजा याद है कि नहीं है मैं पाट आपका सर्गुजा जी लिए में छत्ति गड़ी का सबसे गर्माई स्थान कौन सा है चांपा यानि की जांजगीर है न और यहां पर द ग ост 한 84 गड़े में सबसे कम प्राप्त यह मैं कर दो 13 गड़ी त्रगरे मैं सकति है मैं एक क्या मैं पर वाध मपंट क्वर्डा सबसे कम वर सा सबते कर तो मैं क्िलिए आपको जान्रि चांपा है जानिकर्षापत सबसे अदिक गर्मी इस्थान है क्यां आपको मालुम होगा मैंको मैंका मैंकर रेंज्स है जो है इसनिए तरह आजाएगा पहस्चिम करते हैं तरह तौड़ जक्षुर्व उनात नदी आपको पस्चीम से पूर वाजाती है है ना इधर की और बैती है और जापको बंजर नदी आपको कहा है पस्चीम में है ना बंजर नदी यह सब आपको मैंने नदी अफ़ात अंतर में कोशन कराया था ठीक है तो छति जलवाई के निमनें उसकों से च्हेतर कम वर्शा वालक प्राप्ता है तो आप बताएंगे मैं कर रहें और छति जलवाई समान तक कैसी होती तो छति जलवाई सूसकः आध्र होती इसको अच्छे से याद कर लें स ुसकः- आध्र होती तो चलिए देखते हैं यहां पर मांसुन पर अधारित है ना तो यहां पर देखेगा यह बार बार फिर मिस्टेक कर रहा है तो 36 की जो जलवाई होती सुस का आधर होती लेकिनों किस पर अधारित होती है अगर अधारित होती है पुछा जाएगा तो मांसुन पर मांसुन पर अधारित होती है तो यहां पर इसमें अलग अलग दिया है, छापी जलवाई उसा पर दोनों दिया है, अगर यहाँ पर मांसुन अधारी थयर, मैं आपको बता है नमांसुन पर तो आप ठीक लगाईगा, अगर दोनों सूस का और आद्र एक साथ लिखा रहता है तो आप उसको लेते लेकिन छतिज़र की जन कैसी है पूछग है तो कैसी सूस का आद्र है लेकिन एक्जाम में यहाँ पर मांसून अधारित लिया गया है चतिज़र के सरवादिक वर्षा वालो इस्थान आपको बताया मैंने अबुजमार की पहाड़ी है न सबसे ज्यादा वर्षा अबुजमार की पहाड़ी में होती है याद रखना मांसून का प्रवेश होता है आपका ज्यून से कुल है यहांसे आपको जूनाए अबोज मार में कौन से क्लिट इसत्igkeit थे आपका नरायन पूर आएगा ठीक है नहीं नरायन पूर आएगा ठीक है याज रखना अबोज मार कौन से जिले में तो अबोज मार की जो पाली यह ना ऑपका नरायनपूर जी लहें मों पूछ ने जमने की सबसे कम वर्षा नवैंड़ नरायनपूर हुठवरि सबसे ज्यादा वर्षा होते हैं नरायनपूर जल्वाई सब्थ कि सब्थ चल्वधमिन आर्भी भह्षा से आपकर साया हुआ है तो चलिए फिर नेस्ट टॉपिक पर देखते हैं, चलिए खनीज उद्योग से कुछ कोशन कर लेते हैं, वाल लाइनार है और जितने भी प्रमुख खनीज भंडारन उत्पादन जितने भी यहां सिख्जा में पूछे गए हैं, देखेंगे, है ना, तो देखें यहां पर यहां पर पूछा गया है, काला हीरा, सिजी पेसी 2016 में पूछा गया है, काला हीरा किसे कहते हैं, कोईला को, ठीक है, चतिजगर में गोल्ड और फ्लोराइड में पाया जाता है, क्या पाया जाता है, महासमन जिले में, चतिजगर में जो गोल्ड और फ्लोराइड है, सिजी पेसी 2014 में तीक है? थिक है? जीला? लव है इसके के विश्व प्रसिद्य आख्ःदान चत्त्मेश में कहा है? तो यापका पहला पहड़ी दंतेवारा जीला में शबसे ज्यादा अगर पुछा जहे क्रॉम वास खनीच के बारे में तो कोईला जो है आपको खनीज का आएगा जो की 18.22% है ठीक है कहीं कहीं इसमें 21.18% भी दिया होगा लेकिन आप आपसान 18 लेना ठीक है और कौन सी खरन भिलाई स्टील कारखाने लाइस के दो पूरती करता है ये भी व्यापमदुजर सत्रम पुछा गया है दल्ली राजहरा ये कहा है आपको बालोद जीला में शत्ती गरश्य के किस जीले में गौबर्मेंट खनीज पाया जाता है गौबर्मेंट खनीज गर्यवन आप जसपूर CGPC 2018 36 गड़ में संगमर्मर्व का पत्थर कहा पा जाता ये भी आपके एक्जाम में पूछा गया है बलरामपूर में पाया जाता ये भी CGPC 2015 में पूछा गया ग्रेफाइट है ना तो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कीजेगा इसका पार्ट टू वीडियो आपको 36 गड़ के खनी संजदन विभाग से हम लेकर आने वाले हैं